दोस्तों, अच्छी डाइट ना लेना या फिर डेली रूटीन सही ना होना, इन सारी वजहों के कारण शरीर जो है धीरे धीरे अंदर ही अंदर कमज़ोर होती जाती है। शरीर भी एकदम दुबला पतला हो जाता है, शरीर में जान नहीं होती, थोड़े से दौड़ लो तो शरीर हाँफने लगता है, सांस फूलने लगती है, शरीर में ताकत की कमी है, कमजोरी फील होता है, पूरे दिन आलस कमजोरी लगा रहता है, यौन इच्छा कम होने लगती है, वैवाहिक जीवन भी ठीक से नहीं चल पाता। और इन सारी प्रॉब्लम्स को आप आराम से सॉल्व कर सकते हो, इन सारी बीमारियों को जड़ से खत्म कर सकते हो। वैसे देखा जाए तो ये कोई बीमारी नहीं है दोस्तों, बस शरीर की देखभाल अच्छे से नहीं कर रहे हो उसी का नतीजा है। तो आज इस वीडियो में आपको एक रेमेडी बताने वाला हूं जिसका इस्तेमाल आपको लगातार एक महीने तक करना है। सात दिनों के भीतर ही आप देखोगे आपके शरीर में चुस्ती फुर्ती स्टैमिना कई गुना बढ़ जाएगी, वीर्य बल बढ़ जाएगा, चेहरे पे ग्लो आ जाएगा, नूर बढ़ जाएगा चेहरे का। अगर हाथ पैर में दर्द करता हो, जोड़ों में दर्द करता हो या फिर शरीर में खून की कमी हो तो भी आप इस रेमेडी को जरूर फॉलो कीजिएगा। चलिए समय ना लेते हुए आपको डायरेक्ट इस रेमेडी के बारे में बताता हूं, इसे कैसे बनाना है और इसे कैसे उपयोग में लाना है। इस उपाय को बनाने के लिए सबसे पहले जो चीज लेनी है वो है दोस्तों अखरोट। अखरोट दोस्तों ये बहुत ही शक्तिशाली ड्राई फ्रूट है। इसके अंदर ऐसे तत्व पाए जाते हैं जैसे वीर्य बल बढ़ता है, शरीर में ओज बढ़ता है, तेज बढ़ता है। अखरोट के अंदर शरीर के सभी प्रॉब्लम्स को ठीक करने के गुण होते हैं। यह हमारे हार्ट को हेल्दी बनाता है, सांसों से रिलेटेड प्रॉब्लम को खत्म करता है, दिमाग को शांत व स्ट्रेस फ्री रखता है, दिमाग तेज करता है, आंखों की रोशनी को बढ़ाता है। जोड़ों में होने वाले दर्द, जोड़ों के घुटनों में ग्रीस की कमी हो जाती है बहुत लोगों को, तो उस ग्रीस की कमी को भी ये पूरा करता है। हाथ पैर में दर्द, कमर में दर्द हो तो उसे भी ठीक करता है। शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल को कम कर गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है। और साथ ही दोस्तों जो लोग अखरोट का सेवन अपने जवानी में कर लेते हैं, बुढ़ापे में आपको कभी भी शारीरिक और अंदरूनी कमजोरी का एहसास नहीं होगा। जी हाँ, नब्बे साल में भी चुस्ती फुर्ती वाला जीवन जियोगे। तो आपको मार्केट से अखरोट लाना है और अखरोट भी आपको इसके शेल के साथ ही लेना है, यानी कि मार्केट से अखरोट ले गए आओगे तो उसे कवर के साथ लेना है ना। जो बाजार में खुले हुए अखरोट मिलते हैं उसे मत लेके आना, नहीं तो उसमें से ऑयल निकाल लिए गए होते हैं, आपको पूरा फायदा भी नहीं मिलता। तो आपको यहाँ पर दो से तीन अखरोट की गिरी निकाल ले लेनी है। अब यहाँ पर लीजिए दोस्तों ये किशमिश। किशमिश के अंदर दोस्तों काफी मात्रा में आयरन, कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम और फाइबर जैसे तत्व पाए जाते हैं। किशमिश खाने से शरीर में तुरंत ताकत आती है, स्फूर्ति आती है, एनर्जी आती है। तो जो लोग खून की कमी से परेशान हैं, आलस थकान दिन भर लगे रहती है, उन्हें किशमिश जरूर खाना चाहिए। इसके अलावा हाथ पैर में दर्द, जोड़ों में दर्द की समस्या हो तो भी किशमिश खाना चाहिए। किशमिश में आयरन कंटेंट काफी मात्रा में पाया जाता है जो खून को बढ़ाता है और शरीर में पर्याप्त खून होने से दोस्तों ऑक्सीजन आपके शरीर के हर एक अंग में बराबर से पहुंचेगा, जिससे आपको थकान कमजोरी नहीं होगी। इसके अलावा ये आंखों के लिए अच्छा है, स्किन के लिए अच्छा है, बालों के लिए अच्छा है, आपके अंदरूनी अंगों के लिए अच्छा है, किडनी को डिटॉक्स करता है, लीवर को हेल्दी बनाए रखता है, आपके हार्ट को भी सुरक्षा प्रदान करता है।
तो यहाँ पर आप किशमिश ले लीजिए। इसके अलावा यहाँ पर आप लीजिए तरबूज के बीज। अब तरबूज के बीज आपको किसी भी किराने की शॉप पर या किसी भी ड्राई फ्रूट्स के शॉप पर मिल जाएगा। ये बीज दोस्तों गुणों का खजाना है। तरबूज के बीजों में copper, zinc, selenium, iron, potassium और मैग्नीशियम जैसे खनिज पदार्थ होते हैं। ये सभी मिनरल्स एक साथ किसी भी फल में नहीं मिलते हैं, तो आप इसे कह सकते हो मल्टीविटामिन की गोली। इसमें विटामिन भी भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। तरबूज के बीजों को खाने से आपका बीपी कंट्रोल में रहेगा, डायबिटीज वालों के लिए फायदेमंद है। इसके अलावा जिनको थायराइड की प्रॉब्लम है, थायरॉक्सिन हार्मोन्स बढ़ा हुआ है, तो उनके लिए भी तरबूज औषधि की तरह काम करता है। इसमें दोस्तों जिंक पाया जाता है और जिंक जो है वीर्य बल को बढ़ाने में आपकी मदद करता है। अब यहाँ पर आपको अगली चीज जो लेनी है वो है मिश्री। तो मिश्री आप इस तरह का ले लीजिए, आपको चीनी का इस्तेमाल नहीं करना है, ध्यान रखिएगा। चीनी खाना बंद कर दीजिए, उसकी जगह मिश्री खाए कीजिए। अब आपको आखिरी चीज चाहिए होगी वो है एक बड़ा गिलास दूध। यहाँ पर एक गिलास कच्चा दूध ले लीजिए। आइए जानते हैं इस रेमेडी को तैयार कैसे करना है। सबसे पहले आप एक बाउल में तीन से चार अखरोट की गिरी लीजिए। इसके बाद आपको इसमें मिलाना है किशमिश। 25 से 30 दाने आप किशमिश की इसमें ऐड कर दीजिए। इसके बाद आप दूध को एक पैन में डालकर गैस पर गर्म होने के लिए चढ़ा दीजिए। इसमें एक उबाल आ जाए तो आप ये अखरोट और किशमिश को इस दूध में डाल दीजिए। अब आपको इसे लो फ्लेम पर अच्छे से उबलने देना है। जब दूध अच्छे से उबल जाए तब आप गैस को बंद कर दीजिए और इसे एक गिलास या फिर मग में निकाल लीजिए। अब इसमें दोस्तों आपको मिलाना है मिश्री को। आप स्वाद अनुसार मिश्री को मिला लीजिए और चम्मच की हेल्प से इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि मिश्री भी दूध में अच्छे से घुल जाए। आइए जानते हैं इसका इस्तेमाल कब करना है। इस उपाय का इस्तेमाल आपको सुबह नाश्ते में करना है दोस्तों। आपको हल्का गुनगुना ही पीना है। अगर सुबह आपको दूध डाइजेस्ट नहीं होता हो तो आप इसकी जगह शाम को चार से पांच बजे के आसपास इसे पी सकते हो, लेकिन कोशिश करना कि सुबह ही पियो, क्योंकि सुबह जब आप इस दूध को पियोगे तो डाइजेस्ट ये अच्छे से होगा और उसके पूरे पौष्टिक तत्व आपके शरीर को मिल पाएंगे। दोस्तों सुबह कुछ भी चीज खाते हो तो वो अच्छे से डाइजेस्ट हो पाता है और उसका पूरा न्यूट्रिशन वैल्यू आपके शरीर को मिल पाता है। दोस्तों यह घरेलू उपाय आपके शरीर में होने वाली तमाम तरह की कमजोरियों को दूर कर देगा, हड्डियों को मजबूत करेगा, साथ ही आपका शरीर हमेशा चुस्त दुरुस्त रहेगा। इससे आपका इम्यूनिटी बूस्ट होगा, इससे आपको कोई बीमारी आसानी से छू भी नहीं पाएगी। जी हाँ, अगर आप बार बार बीमार पड़ते हो, सर्दी खांसी जुकाम की समस्या होती हो तो भी आप इसे ले सकते हो। इसे बच्चे, बूढ़े, जवान, बुजुर्ग सभी लोग ले सकते हैं। अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो यहाँ पर क्वांटिटी आधी हो जाएगी। बड़े बुजुर्ग जितनी क्वांटिटी बताई गई है उतनी क्वांटिटी का इस्तेमाल कर सकते हैं और पूरे महीने इस्तेमाल कीजिए। सात दिनों के अंदर ही आपको फर्क महसूस होगा और कमेंट्स कर बताइएगा कि आपको इसका रिजल्ट कैसे मिला। तो दोस्तों आज इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको ये वीडियो, ये जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, परिवार के सदस्यों के साथ शेयर कीजिए और जाते जाते जरूर इस वीडियो को लाइक करते हुए जाइए। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू.